Lecture. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं यूटिलिटी ऑफ बुक कीपिंग, यानी बुक कीपिंग के क्या-क्या इस्तेमाल हम लोग करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि हमारे पास कितने पॉइंट्स हैं। Again there are seven points, like we have studied some features, objectives and क्या पढ़ा था हमने लास्ट वीडियो लेक्चर में, तो नीचे कमेंट पे कीजिए कि लास्ट वीडियो कौन सा था और क्या किस बारे में बात किया है, so that I will understand कितने लोग जेन्युइनली पढ़ रहे हैं, कितने लोग एक्टिव है। ठीक है, now there are seven points. ये जो बुक कीपिंग है किन किन लोगों को काम आती है। ओनर्स देखते हैं, मैनेजमेंट देखता है, इन्वेस्टर्स देखते हैं, कस्टमर्स देखते हैं, गवर्नमेंट देखते हैं, लेंडर्स देखते हैं, और ये सब चीज़ हम किसके लिए करते हैं, डेवलपमेंट के लिए करते हैं। ठीक है, तो चलिए वन बाय वन हर एक पॉइंट को पढ़ते हैं, बहुत क्रिस्प में, बहुत अच्छे तरीके से, विद सम एग्जाम्पल। सबसे पहले यूटिलिटी मतलब क्या है सर? यूटिलिटी का मतलब है एडवांटेज। सो ये सारे सिनोनिम्स है, हिंदी में उसको शबा-, समानार्थी शब्द कहते हैं। ठीक है, सो यूटिलिटी का एक सिनोनिम या समानार्थी शब्द है एडवांटेज। दूसरा है प्रॉफिट, कि ये एक्स वाई जेड काम करने से हमें क्या प्रॉफिट मिलेगा, क्या यूटिलिटी मिलेगा। ठीक है, इकोनॉमिक की भाषा में हम सेटिस्फैक्शन भी बोलते हैं। Then benefits, what are the utility means what are the benefits. Gain, so लगभग लगभग ये है कि ये पॉजिटिव वर्ड है जिसमें हमें कुछ ना कुछ फायदा होने ही वाला है, इसलिए इस वर्ड का यूज करते हैं। तो जब बुक कीपिंग हम पढ़ रहे हैं तो बुक कीपिंग हमें क्या फायदा देगा और उसमें किन किन लोगों को फायदा देगा वो बता रहे हैं। और सबसे पहले फायदा मिलता है किसी भी बिजनेस के ओनर को। क्यों क्यों मिलता है बुक कीपिंग मेंटेन करने से फायदा ओनर्स को? ताकि ओनर्स को पता चले at the end of the year, ठीक है, हम ओनर है इस कंपनी के, तो हमें पूरा अधिकार है जानने के लिए कि हमारा बिजनेस कैसे चल रहा है, प्रॉफिट में है, लॉस में है, हमारे एसेट्स क्या है, लाइबिलिटीज क्या है। ठीक है, तो आपके स्क्रीन के सामने ये बहुत सारे जो बिजनेस ओनर्स है वो अपने फाइनेंशियल अकाउंट्स या रिकॉर्ड्स को हमेशा बारीकी से देखते हैं, चाहे वो जेफ बेजोस हो, जैक मा हो, वॉरेन बफेट हो, लैरी पेज हो, बर्नार्ड हो, कार्लोस हो, मार्क ज़करबर्ग हो, इलान मस्क हो, तो सभी लोग क्या करते हैं, they are the owner of their business and अपने बुक कीपिंग को बहुत अच्छे तरीके से, बहुत बारीकी तरीके से देखते हैं, ताकि बिजनेस प्रॉफिट हो रहा है, कितना हो रहा है, कितने परसेंटेज में हो रहा है, पिछले साल कितना बिजनेस हुआ, इस साल कितना बिजनेस हुआ, लॉसेस अगर हो रहे हैं तो कौन से सेक्शन के वजह से लॉस हो रहा है, कितने एसेट्स है, कितने लाइबिलिटीज है, ये सारी चीज़ वो देखते हैं।
ठीक है, तो बुक कीपिंग मदद करता है ओनर्स को अपने profit, loss, assets and liabilities को देखने के लिए। देन ये किसी भी कंपनी के मैनेजमेंट को भी बेनिफिट देता है। तो सबसे पहले स्क्रीन पे मैनेजमेंट है वो चार्ट देखते हैं। There are three types of managements, top management, middle management and first line management. Top management में कौन-कौन आते हैं? Chairman, vice president, board of director, chief executive. Middle management में general manager, regional manager. First line management में supervisor, officer manager, team leader. तो ये सारे जो मैनेजमेंट है वो भी अपने financial records, in short book keeping को देखते हैं, समझते हैं और उस हिसाब से काम करते हैं। क्यों क्यों करते हैं ये सब? ताकि वो प्रॉपरली प्लान कर सके कि आने वाले दिनों में हम कितना इन्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, हमारा डिसीजन जो है क्या सही जाएगा फाइनेंशियली, नॉन फाइनेंशियली तो हम बहुत सारे डिसीजन ले सकते हैं, but when it comes to investment, diversification और बिजनेस एक्सपांशन, हमें याद रखना है कि हमारे पास पैसा कितना है। तो ये कौन हमें बताएगा पैसा कितना है? ये हमें बताएगा अपना बुक कीपिंग या बुक्स ऑफ रिकॉर्ड्स या फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, ठीक है। अगर समझो कोई, अ, जगह में या किसी प्लान में हमने इन्वेस्ट किया है तो ये बिजनेस को किस तरीके से फ़ायदा मिल रहा है, क्या हमने जो एक्सपेंडिचर सोचे थे उतना हुआ है, then that is under control. अगर एक्सपेक्टेड से कम खर्चा हुआ है देन वेरी गुड कंट्रोल, लेकिन एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा खर्चा हो रहा है then we are not in control. So overall business जो है अपना कंट्रोल में होना चाहिए from financial point of view कि हमने जो सोचा है उतना ही खर्चा हो रहा है या उससे ज़्यादा हो रहा है। तो ये डिटेल्स कौन बताएगा हमें? अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स या बुक्स जो हमने मेंटेन किए हैं वो, उसको दूसरी भाषा में फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स भी बोलते हैं हम लोग, ठीक है। Then it will also benefit investors. क्यों बेनिफिट करता है इन्वेस्टर्स को? ताकि वो प्रॉपर डिसीजन ले सके कि हम इसमें इन्वेस्ट करें या नहीं करें। तो जब भी जो एंजल इन्वेस्टर्स है, बड़े-बड़े एंजल इन्वेस्टर्स, मोहनदास पाई है, रतन टाटा जी है, कुणाल बहल, रोहित बंसल, राजन आनंदन, देन अनुपम मित्तल है, क्रिस गोपाल कृष्णन, सचिन बंसल, बिनी बंसल, जिशान हयात, विजय शेखर शर्मा, ये सारे लोग एंजल इन्वेस्टर्स है, ठीक है। ये लोग क्या करेंगे, किसी भी कंपनी के फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स को मंगाएंगे, वो शुरुआत में देखेंगे कैपिटल कितना इंट्रोड्यूस हुआ है, उसका कि, कितने लेवल पे या कितने फोल्ड का प्रॉफिट हुआ है, अगर प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है तो। अगर लॉस मेकिंग कंपनी है तो लॉस कितना हुआ है वो भी चेक करेंगे, और क्यों हो रहा है, किसके कारण वजह से हो रहा है, वो सारा जो है डिटेल्स उनको फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन से मिल जाता है।
ठीक है। सो यहाँ पे बहुत सारे कंपनीज के नाम लिखे गए उनके उनके प्रोफाइल्स के नीचे। तो ये सारे एंजल इन्वेस्टर्स हैं जो हर एक कंपनी में थोड़ा-थोड़ा इन्वेस्ट करते हैं, सो that उस बिजनेस को बूस्ट मिलता है, प्लस आपको रिटर्न्स भी मिलता है। Now you will ask, sir ये एंजल इन्वेस्टर मतलब क्या है? तो एंजल इन्वेस्टर का मतलब ये है कि जो हाई एंड नेटवर्थ वाले लोग हैं, जो इंडिविजुअल है, फाइनेंशियल बैकिंग प्रोवाइड करते हैं छोटे-छोटे स्टार्टअप्स को। ठीक है, छोटे-छोटे स्टार्टअप्स मतलब जो बड़े लेवल पे भी काम करना चाहते हैं बट फाइनेंशियली उनके पास उतनी कैपेसिटी नहीं है या कोई भी इंस्टीट्यूट उनको उतना फाइनेंस नहीं दे रहा है। So they approach such investors जो ऑलरेडी बादशाह है मार्केट में, जो ऑलरेडी मार्केट चलाते हैं, वहाँ पर जाते हैं अपने बिजनेस के लिए, अपने स्टार्टअप्स के लिए, अपने एंटरप्रेन्योर्स के लिए। वो पैसे मांगते हैं, इन्वेस्टमेंट मांगते हैं और टिपिकली उसके एक्सचेंज में उनको क्या मिलता है, शेयर होल्डिंग। तो वो क्या हो जाते हैं, इक्विटी होल्डर्स बन जाते हैं, यानी को ओनर्स होते हैं उस कंपनी के या उस एंटरप्राइज के या उस स्टार्टअप के। ठीक है, तो ये सारा इंफॉर्मेशन जो है हमें कहाँ पे मिलेगा, कितने इन्वेस्टर्स हैं अपनी कंपनी में, वो भी इंफॉर्मेशन हमें अपने बुक्स ऑफ रिकॉर्ड से भी मिलता है। तो याद रखिए, बुक्स ऑफ रिकॉर्ड जब भी मेंटेन करते हैं अच्छे से मेंटेन करिए, because you are responsible for the companies investors. अगर बुक्स ऑफ रिकॉर्ड बहुत अच्छे से क्लियर इमेज दिखा रहा है, ट्रांसपेरेंट है, इन्वेस्टर डेफिनेटली इन्वेस्ट करेगा। अगर थोड़ा भी गड़बड़ दिखा इन्वेस्टर्स को तो वो पूरे पैसे निकाल के किसी और कंपनी में इन्वेस्ट करेगा। ठीक है, अब हर एक कंपनी कोई ना कोई बिजनेस करती है, तो बिजनेस करते time they are service provider and then there are customers. ठीक है, सो कस्टमर्स भी इजीली अपने फाइनेंशियल पोजीशंस को समझ सकते हैं, अपने यानी कंपनी के फाइनेंशियल पोजीशंस को समझ सकते हैं। ठीक है, तो कंपनी के लिए एक एश्योरेंस देना बहुत ज़रूरी है कि हमारे सारे कस्टमर्स को हम साथ में लेके चले, ताकि हमारा जो सप्लाई ऑफ गुड्स है वो बहुत अच्छे से हो। और सप्लाई ऑफ गुड्स अगर अच्छे से हो रहा है तो that means you are financially stable and your books of records are maintained well and you are working systematically. Then there comes an important personality जिन्हें कोई भी कभी भी किधर भी भूल नहीं सकता। आप पैदा होते ही गवर्नमेंट आपके पीछे पड़ जाती है, भैया बर्थ सर्टिफिकेट बना लो। जैसे आप निकलते हो घर वालों के पीछे पड़ जाती है, भैया डेथ सर्टिफिकेट बनवा लो। तो जब ये लाइफ के हर मोड़ पे गवर्नमेंट खड़ी होती है, तो जब हम बिजनेस करते हैं तो हमें अलग-अलग टाइप के टैक्सेस पे करने पड़ते हैं। पिछले वीडियो लेक्चर में हमने समझा कौन से कौन से तरीके के टैक्स पे करते हैं, तो वो कमेंट सेक्शन में बताइए कि कौन से तरीके से टैक्स पे करते हैं, कितने टाइप्स ऑफ टैक्स है अपने इंडिया में। ठीक है, एंड तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो हमारे इंडिया में काम करती है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है एक टैगलाइन में चलती है, सत्यमेव जयते।
तो ये सत्यमेव जयते हमारे बुक्स ऑफ रिकॉर्ड्स में भी झलकना चाहिए। हमने जो बुक्स ऑफ रिकॉर्ड्स बनाए, जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन दिए, वो सही है, इलीगल कुछ काम नहीं कर रहे, कोई एरर नहीं है, कोई ओमिशन नहीं है, सारे रिकॉर्ड्स हमने प्रॉपरली मेंटेन किए हुए। अगर प्रॉफिट दिख रहा है तो उस हिसाब से टैक्स पे करेंगे, अगर लॉस दिख रहा है तो उस हिसाब से बेनिफिट्स लेंगे। देन मनी लेंडर्स, जो भी पैसे हमें देता है, लेंड करता है, उन्हें भी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन बहुत ज़रूरी होती है। अगर किसी भी बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को आप बोलते हैं कि हमें एक्स वाई जेड अमाउंट का लोन चाहिए, पाँच करोड़ का लोन चाहिए, दस हज़ार करोड़ का लोन चाहिए, तो वो सबसे पहले हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स मंगवाते हैं, चाहे वो तीन साल का हो, पाँच साल का हो, डिपेंड्स की कंपनी का जो बिजनेस है कितने पुराने टाइम का है, राइट। और ये मनी लेंडर्स क्या करते हैं, हमारे एसेट साइड देखते हैं कि इनके पास अगर दिवाला निकलता है, कंपनी नहीं चलती, तो इनका एसेट जो है कितना है। अगर कंपनी बंद हो जाती है तो क्या ये एसेट्स बेचकर हमारे पैसे पूरे कर सकते हैं? अगर कर सकते हैं तो हम इनको पैसे दे देंगे बिजनेस करने के लिए, राइट। सो ये डिसीजन मेकिंग चीज़ है कि कोई भी कंपनी किसी भी एक्स वाई जेड इंस्टीट्यूट से अगर पैसे मांगती है तो अपना बुक्स ऑफ रिकॉर्ड्स उन्हें सबमिट करना पड़ता है। एंड ये सब चीज़ हमें क्यों करना पड़ता है, हम बुक्स ऑफ रिकॉर्ड्स क्यों मेंटेन करते हैं? ताकि बिजनेस एंटरप्राइज अपने जो बिजनेस ग्रोथ है उसको अचीव कर सके। कैसे अचीव करेंगे? जब बिजनेस कंट्रोल में रहेगा, जब बिजनेस के डिसीजंस अच्छे होंगे, जब बिजनेस फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स देखकर प्लान करेगा कि हमें एक्सपांशन कैसे करना है, ग्रो कैसे करना है, डाइवर्सिफाई कहाँ करना है। तो ये सारा चीज़ बेसिकली डिसीजन मेकिंग हमें अपने books of records, financial records, books of account से मिलेगा। सो मोटा मोटी अपना जो टॉपिक है बुक कीपिंग वहाँ से मिलेगा, तभी जाके हम अपने बिजनेस को डेवलप कर पाएंगे। तो जैसे हम बिजनेस डेवलप करते हैं वैसे ही अपने यूट्यूब चैनल को भी डेवलप करिए, सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और वीडियो लेक्चर्स देखते रहिए। थोड़ा धीरे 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 हम ये सब्जेक्ट ख़त्म करने वाले हैं। अभी सब्सक्राइब करो, फिर लाइक करो, बेल आइकन में क्लिक करोगे तो अगले वीडियो लेक्चर का नोटिफिकेशन आएगा। Till then thank you so much, bye bye.